आज इस वीडियो में हम बात करेंगे आज तो आज़ना साथ करें, और अज़ना सांव नहीं है Jetting के इचंग से तीसरे हेक्साग्राम के बारायम कि उसे भीदा है जो कि चुन के नम से practiced रही हम एकसाग्राम को जब रीट करते हैं तो भी चांज लिम सागज के लिड़ हम जरिखेंता है करिकर बजर दीट जरिक कोरा तो बजरू उदोन प्रिल्ब उखायन अगर फेस हम केन टेञिंगे देंगर तो हमें यह पता चलता है कि यह एक्साग्राम इस अल बाउट तो गोइंग थो डिफिकल्ट ताइम, एक ताइम वेर न गोस थू प्रू तेस्टिंग फिस एक ऐसा वक्त जो कि एक बहुत डिफिकल्ट पीरिट से एक आदनी कुसरता है और अगर वो बज जाता है अगर वो सर्वाइव करता है इसने तो यह एक्साग्राम हमें बताता है कि ट्राइट तो बी इन यूर रूट तो अगर जितने आप अपने रूट के साथ जुड़े र को जो स्टॉर्म है वो हिलानी सकती और इनी रूट के कारण कितने आप स्टेवल रहेंगे उस वक्त जो क्रिएटिविटी आप से बाहर आएगी उस श्रगल के वक्त उस टिफिकल्ट पीरिट के वक्त दें यूज विल सी आपकम इस वेरी बीटिफूल जो है जरूर एक ऐस पीरिट है कि जो सब कुछ हिला के रख देती है आपकी रूट को उस वक्त टेस्केया जाता है लेकिन अगर आप टिके रहे और आप उस प्रोसस से निकल गए लेन यूविल कम आप ऐस दिना तो उस वक्त जो क्रिएटिविटी आप से बाहर आएगी उस वक्त जो आप से ब तो उन्नों वर्ल्ड की जब बात करते हैं वह सिंपली कुछ ऐसा है कि जो आपका एक कंफर्ट जोन था जिसमें अब तक जी रहे थे अब आप उससे जो है बार आर हैं एन जाथ बार तो बोक्स पास एन आपर रोग सिंपलीश है शिमें चुक्री बाता है कि शो आपका इं कि जो आपकी परसनल और एक्सटरनल लाइफ को जो है एक टेस्टिंग फेस से गुजारा है और यही वक्त है जब आप अपने बीतर के एक स्टेबल पोजिशन को ढूल ले अगर आप उस स्टेबल पोजिशन में आप हो गए तो बाहर की स्टॉर्म चाहे वो कुछ भी हो आप को वो और स्ट्रॉंग बना जाएंगे सो जब तक यह स्टॉर्म है आपको जो है अपने उस पीस्फुल सेंटर में आपको रहना है तो जैसा कि हमने पेले भी बात करी है कि हेक्साग्राम जो है हम जब हम रीट करते हैं वो हम रीट करते हैं नीचे से उपर कियों और एंदर बना सिक्स लाइफ और यह जो शिक्स लाइफ ना है वो सिग्निफाई करता है वाटर ओवर थंडर वर हर है जो है वह आपको जो है आपकी उस इनरजी का मैप बताता है कि विर दिस इनरजी इस गूंग को हा व उत बना बीट उप तो आर इसकी ग्हरे में जाते हैं और गो है जब आपको जो है जब आप महसूस कर सकते हैं कि that there is a time जब मुसीवत आपके पास आने को है आप सेंस कर सकते हैं so that is why इस तो पहली लाइन है it is called the scent of the storm this is the time when you establish yourself when you make yourself stable जब आपको पता चल गए कि एक मुसीवत आने को है this is the time to start working on oneself this is the time when you start making stable progress hesitation तो होगा लेकिन this is also the time to take the action और ये हेक्साग्राम हमें ये भी suggest करता है try not to travel alone be with someone if possible because this is going to help you a lot अगर हो सके तो किसी का साथ ले लीजे नहीं तो किसी को साथ दे दीजे इससे ये होगा कि आपकी जो जरनी है जो ये जो situation जो आप इससे गुजर रहे है वो आसान हो जाएंगी जो second line है वो बताती है the storm is approaching that means अब जो है आप और करीच से देख सकते हैं कि storm का शोर हो चुका है कि वो आ रही है कि difficult time जो है आने वादा है और वो आ रहा है जैसा कि हमने पैले line के बारे में बात करी है हमने देखा है कि अगर आपको जो है कोई help मिल जाएगी या आप किसी के साथ हो जाएंगे तो आपके अच्छा रहेगा So this is the time where you start feeling, where you start meeting people So this is the time where you can actually meet those people So this could be someone around you And at this time you can also think that this is the time where you want to take advantage of your work But at this time you have to follow your instincts At this time you have to follow the path that you have to follow So this is the time where you have to follow the path that you have to follow In light, of course, a situation comes from when you don't see much choices You don't see much choices in front of you And the choices that you have to follow That is what you have to do This is the time where you get help You will realize that it has helped you Because of this help you have grown So this hexagram tells us that at that time you may not trust But after that you will realize that the step you took was a good step The third line is that the storm breaks And this is the time when finally the storm breaks That the storm has come The storm has come The storm has actually come Now the first and second line of indications That you have told If you have not covered yourself If you have not given help Then you will be in trouble Then you will find yourself in a pit Because when the crisis comes If you have any difficulties There are many indications that you have to get You will tell This is the time where the storm has come You will find an end That this is why you have to do this You will find something You will find it The fourth line is the storm calms That simply means This is the time when the storm has calmed down That the storm has come वो अब थमसा गय है पट अभी भी जो है आप एक वनरेबल पुजिशन में हैं एक टेलिकेट पुजिशन में इस इड़ ताइम वे लिए स्टील नीड शुपोर्ट कि आपको किसी ना किसी सपोर्ट की जुरत पड़ेगी और उसी सपोर्ट की वज़े से आप इस स्टॉर्म की वज़े से यह जो प्रॉब्लम हुई है यह जो आप गुजरे हैं डिफिकल्ट पीरिट से उससे आप आराम से भारा सकेंगे जो फिफ्ट लाइन है इस कॉल्ट दे स्टॉर्म डिपार्ट्स यह टाइम है जब मुसीबत का समय जो है टल चुका है मुसीबत जो है जा चुकी है आप जो डिफिकल्ट पीरिट से जो गुजर रहे थे वो निकल चुका है बट यह एक बहुत एक छोटी सी विक्ट्री है यह एक छोटा सा एक stable period है आपकी लाइप का, आप इसके उपर पूरी तरह से rely नहीं कर सकते, आपको अभी भी अपने आपको तयार रखना है कि अगर कोई मुसीवत आए तो, तो कि आप एक बहुत डेलिकेट पीरिट से अभी गुजरे हैं, इस वक जो है कोई भी बड़ा यह आपको लगता है कि यह थोड़े से जो कॉन्फिटेंस आप में आया है कि आप सीदा जो है माउंट अबरस में चड़ँए आप स्लोली स्लोली छोटे-छोटे स्टेप्स लीचे और अपने आपको स्टेबल बनाई लिए यह ए फाइनली जो सिक्स लाइन है, वो कैलाती ह जिसका आर्थ है कि जो भी नुकसान आपका हुआ, जो भी डिफिकल्ट पीरिट से आप गुजरे, उसके अंदर आपको जो है तकलीप ही हुई, बहुत दुख से भी आप गुजरे, लेकिन ये हेक्साग्राम हमें बोलता है, इस तू शल पास, जब सुख का समय नहीं राफ त So, in conclusion, इस हेक्साग्राम को हम बोलते हैं, water over thunder, जिसका दूसरा नाम जो है, storm भी है, या तिफिकल्ट पीरिट, the difficult time which you go through, इस हेक्साग्राम में हमें यही इंडिकेशन आती है, कि जो आपकी beginning है, जिस तरह से जब आपका एक डिफिकल्ट पीरिड आता है, उस वक्ट जो है, जिसमें, there are like few moments, there are few chances, when you can do something about it, जो difficult period है, वो सब की लाइफ में कही ना कहीं किसी ना किसी धंग से आता है, लेकिन जब आपके पास वो दिफिकल्ट पीरिड आये, आपके पास जो है, इना स्ट्रेंथ को उसे डील करने की, तो difficult period भी आपको कुछ ना कुछ सिखा जाता है, दिफकल्ट भी आपके लहें कही ना कही ना कहीं, गड्लेसिंग की अरता है, जो आपके पास सब्सक् सिखेखेएं लाइक कुछ साथए जल सिग półक्त कर जड़ में कि इना स्ट्रेंग, जो आपके घाथ बैठा गुरूए है, वो आपको कहीं की ना कही ना किसी ना किसी ना क गाइड करेगा, all you have to do is take that guidance and be with it so this was my reading for the Hexagram Chun I hope आपको ये वीडियो पसंदा होगा and I will see you in my next one, thank you so much for watching, Namaste